So hello and welcome guys, तो आज की न्यू वीडियो लेकर और आज की वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग कैसे सीएस में ग्रैंड मास्टर जा सकते हो, वो भी बिल्कुल इजीली। तो अगर आप लोग सारे स्टेप्स को फॉलो करते हो तो आप लोग बहुत जल्दी ग्रैंड मास्टर जा सकते हो। और लास्ट में एक ऐसी बोनस ट्रिक बताऊंगा जिसमें एक कैरेक्टर बताऊंगा और एक गन बताऊंगा जिसको मिला के आप लोग ब्रह्मास्त्र बना सकते हो। तो भाई स्टार्ट करते हैं नंबर वन से। तो स्टार्ट करते हैं पहले राउंड से कि आप लोग पहले राउंड में कैसे जीत सकते हो। तो फर्स्ट राउंड में आप लोगों को डबल यूएसपी या जी एटीन ही लेनी है। अगर आप लोग वन टैप में मजाक मजाक में ट्राई करोगे तो आप लोग डेफिनेटली हार जाओगे, जिसका इम्पैक्ट पड़ने वाला है राउंड टू पे, क्योंकि वन का लिंक है राउंड टू से। अगर आप लोग पहला राउंड जीत जाते हो तो दूसरे राउंड में आप लोगों के पास बहुत सारा पैसा होने वाला है कोई अच्छी गन खरीदने का। वहीं पर जब ओपोनेंट्स होंगे उनके पास ज़्यादा पैसा नहीं होगा दूसरे राउंड में, और वहाँ पर आप लोगों को मिलेगा एडवांटेज। तो बेस्ट गन बाय करना और वेस्ट और हेलमेट पे पैसा ज़ाया नहीं करना। बेस्ट गन बाय करने के बाद आप लोग ने सेकंड राउंड में करना है रश, और रश के लिए जो कैरेक्टर बताऊंगा वो तो देखना बिल्कुल भी मत भूलना। अब हम लोग बात करते हैं पहले दो राउंड तो हम लोग जीत गए, बट तीसरे राउंड में क्या करेंगे। तो तीसरे राउंड में आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को लॉन्ग रेंज में फाइट लेना है। जो आप लोगों के टीममेट्स होंगे वो ओवर कॉन्फिडेंट होके ही फाइट लेंगे तो वो रश करेंगे। वहीं पर आप लोगों को यूज़ करना है अपना दिमाग और लेना है लॉन्ग रेंज में फाइट। वहीं पर आप लोगों को मिलेगा इसका फ़ायदा कि जब आप लोग लॉन्ग रेंज में फाइट लोगे तो एक से दो बंदों को तो इजीली नॉक कर दोगे और वहाँ पर आप लोग जीत जाओगे तीसरा राउंड। और अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आता है चौथा राउंड, क्योंकि अगर आप लोग तीसरा राउंड जीत गए तो सामने वाले सिर्फ और सिर्फ जीतने के लिए ही खेलेंगे और वहाँ पर वो या तो कैंप करेंगे या फिर रश करेंगे, दोनों में से कुछ भी कर सकते हैं, बट आप लोगों को रहना होगा रेडी। और चौथे राउंड में आप लोग कैसे जीतोगे, आप लोगों को यूज़ करना होगा अपना दिमाग और कोऑर्डिनेशन से खेलना पड़ेगा। अब आप लोग बोलोगे Random players और कोऑर्डिनेशन क्या बात कर रहे हो, तो यहाँ पर आएगा आप लोगों को माइक ऑन करना है और एक बंदे को कन्विंस कर लो कि मेरे साथ लॉन्ग रेंज में फाइट लें, मतलब उसको अपने साथ ही लॉन्ग रेंज में रखो ताकि वो अच्छे से फाइट ले पाए। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को एक गरोजा बाय कर लेनी है या इस तरह का कोई लॉन्ग रेंज वेपन भी ख़रीद सकते हो। जब आप लोग ऐसा कर लोगे तो आप लोगों के पास शॉर्ट रेंज वेपन तो वैसे भी है, अगर सामने वाले इकट्ठे मिलकर भी रश करते हैं तब भी आप लोग कंट्रोल कर दोगे, क्योंकि ऐसा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताऊंगा। तो अब आता है character combination. Best character combination होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को एक्विप करना है वुकोंग कैरेक्टर, उसके साथ लियोन लगाओ, नेडर हो तो नेडर वाला कैरेक्टर और पेट भी एक्विप कर लेना, उसके साथ मोको और न्यू वाला कैरेक्टर ल्यूना कैरेक्टर भी एक्विप कर लो। हम सारे कैरेक्टर्स को एक्विप करने के बाद आप लोगों को अब मैं ब्रह्मास्त्र के बारे में बताता हूँ कि कौन सा कैरेक्टर और वेपन मिलके ब्रह्मास्त्र बनाएगा। तो इसमें आप लोगों को चाहिए होगा वुकोंग कैरेक्टर, उसके साथ साथ डबल बैरल। अगर इन दोनों का कॉम्बिनेशन किया जाए तो लिटरली ब्रह्मास्त्र ही बनेगा, क्योंकि ये एक ऐसी गन है जिसको आप लोग कभी भी नहीं हरा सकते। और अगर आप लोग इस टिप को अच्छे से फॉलो करते हो तो आप लोग चार के चार राउंड ईजिली जीत सकते हो।
तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आप वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं लाता रहता हूँ।